Hybridization जो कि वैलेंस बॉन्ड अप्रोच होती है, जैसे कि हमने valence shell electron pair repulsion theory की है, वो क्या करती है? Valence shell electron pair repulsion theory में हमने शेप्स की मॉलिक्यूल की, लेकिन जो V S E P R यानी valence electron pair repulsion theory है वो एग्जैक्ट शेप नहीं बताती है। बहुत सारे केसेस में वो एग्जैक्ट शेप को नहीं रिप्रेजेंट करती है। तो इसमें हम Hybridization में देखते हैं कि किस तरह से ये शेप्स को रिप्रेजेंट करेगी। सबसे पहले ये देखिए Hybridization होती क्या है। हम जानते हैं कि जो कोवलेंट बॉन्ड्स बनते हैं वो ओवरलैपिंग से बनते हैं। जब दो हाफ फील्ड एटम ऑर्बिटल्स एक दूसरे के साथ ओवरलैप करके अपने इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करते हैं, उस टाइम पे Hybridization होती है। अब देखिए, यानी कोवलेंट बॉन्ड्स बनते हैं। देखिए Hybridization क्या होती है। Hybridization मिक्सिंग होती है एटॉमिक ऑर्बिटल्स की, लेकिन इसमें क्या होता है कि जो एटम होता है वो सेम होता है, लेकिन उसकी एनर्जी डिफरेंट होती है। यस, सेम एटम की अलग एनर्जी होना, वो उसमें उसको हम बोलते हैं Hybridization. सेम एलिमेंट की कुछ अलग एनर्जी होना जिससे वो रीडिस्ट्रीब्यूशन कर सके अपनी एनर्जी को और रिजल्टेंट फॉर्मेशन कर सके, नए ऑर्बिटल बना सके, और उस टाइम पे न्यू ऑर्बिटल की भी इक्वल एनर्जी रहेगी उसकी आइडेंटिटिकल शेप के अकॉर्डिंग। तो न्यू ऑर्बिटल फॉर्म होता है, उस जो, जो ऑर्बिटल नया ऑर्बिटल बनेगा उसे हाइब्रिड ऑर्बिटल बोलेंगे। अगर आपको ये क्लियर नहीं हुआ है तो हम एग्जाम्पल लेंगे कुछ। देखिए, जैसे कि हम जानते हैं बेरिलियम एटॉमिक नंबर फोर होता है, बेरिलियम, बोरोन और कार्बन, इन सब का बेरिलियम का एटॉमिक नंबर फोर होता है, बोरोन का फाइव और कार्बन का सिक्स। बेरिलियम की कॉन्फ़िगरेशन होती है one S two two S two, यानी इसमें कोई भी कोवेलेंसी नहीं है। कोवेलेंसी क्या होती है? कितने अनपेयर ऑर्बिटल्स प्रेजेंट हैं वो उसकी कोवेलेंसी होगी। कोवेलेंसी कितने अनपेयर ऑर्बिटल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है ना। अगर हम कॉन्फ़िगरेशन के बेसिस पे देखें तो आप, आप इन सब कॉन्फ़िगरेशन कर चुके होंगे। ये इस बेरिलियम की कॉन्फ़िगरेशन वन एस टू और टू एस टू होगी, यानी बेरिलियम की कोई भी कोवेलेंसी नहीं है। बोरोन का एटॉमिक नंबर फाइव है, कॉन्फ़िगरेशन है one s two, two s two, two p x one, यानी पी एक्स, पी की थ्री ऑर्बिटल्स होती हैं, एक ऑर्बिटल है जिसमें एक ही इलेक्ट्रॉन है, यानी इसकी वन कोवेलेंसी है। कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स है, कॉन्फ़िगरेशन है one s two, two s two, two p x one, two p one, दो ऑर्बिटल्स में एक एक इलेक्ट्रॉन, यानी दो कोवेलेंसी है। तो ये क्या है, कोवेलेंसी को रिप्रेजेंट करती है।
अब इसमें देखिए एक्चुअली में हमने ये कहा है कि बेरिलियम की कोई भी कोवैलेंसी नहीं है क्योंकि इसकी आउटर डुप्लेट कंप्लीट है, आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट है। लेकिन इस बी ई एफ टू के केस में अगर बी ई एफ टू के साथ कंबाइन होता है तो ये इस चीज के लिए एप्लीकेबल नहीं है। इस केस में बी ई एफ टू के केस में बेरिलियम की दो कोवैलेंसी हो जाती है, क्योंकि इस यहाँ दो कोवैलेंसी कैसे होती हैं, ये इस तरह से होती हैं। अब बोरोन की, बोरोन में यहाँ पे देखिए वन कोवैलेंसी है, लेकिन अगर बोरोन एफ थ्री के साथ कंबाइन होता है तो बोरोन की वन से थ्री कोवैलेंसी हो जाती है। और कार्बन की यहाँ पे टू कोवैलेंसी है, लेकिन जब कार्बन एच फोर के साथ कंबाइन होता है तो कार्बन की फोर कोवैलेंसी हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? देखिए ऐसा इसलिए होता है क्योंकि चाहे हम बेरिलियम ले रहे हैं, चाहे हम बोरोन ले रहे हैं, चाहे हम कार्बन ले रहे हैं, कार्बन की ये जो स्टेट है, ये जो कॉन्फ़िगरेशन है जो कि हम करते हैं one S two, two S two, two P X one, two P Y one, ये क्या है, इसकी ग्राउंड स्टेट बोला जाता है। लेकिन ये इसमें जो टू एस टू में एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन है ना, इसमें एक इलेक्ट्रॉन जंप कर जाता है टू पी जेड ऑर्बिटल में, तो इसमें वन रह जाता है, पी एक्स में वन हो जाता है, पी वाई में भी वन हो जाता है और टू पी जेड में वन आ जाता है। ये क्या होता है, एक्साइट कर जाता है। तो ये होता है इसकी एक्साइट स्टेट। तो Hybridization यही होता है कि मिक्सिंग ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल, जिसमें सेम एटम, देखिए कार्बन, ये भी कार्बन है, ये भी कार्बन है, एटॉमिक नंबर सिक्स सिक्स ही है, सेम एटम है, लेकिन सेम एटम होने की बजाय डिफरेंट एनर्जी हो गई, यानी कि इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, एक्साइट हो गया। और एक्साइट होने के बाद ये क्या करता है, रीडिस्ट्रीब्यूशन करता है एनर्जी को, यानी इस टाइम पे ये एनर्जी को रीडिस्ट्रीब्यूशन करेगा और ये रीडिस्ट्रीब्यूशन फॉर्मेशन से एक नई ऑर्बिटल प्रिपेयर हो जाती है और उसकी भी एनर्जी इक्वल होती है उसकी आइडेंटिकल शेप्स के अकॉर्डिंग। तो नई ऑर्बिटल का बनना उसे हाइब्रिड, यानी यहाँ पे नई ऑर्बिटल बनी है, इसको हाइब्रिड ऑर्बिटल बोलेंगे और यही होती है Hybridization. ऐसे ही बी ई एफ टू के केस में यहाँ पे नो कोवैलेंसी है, लेकिन अगर ये एक इलेक्ट्रॉन एक्साइट कर जाए तो क्या होगा, दो कोवैलेंसी हो जाएँगी, तो एफ टू इजीली दोनों के साथ एक एक अपने इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लेगा, तो क्या होगा, इसी को ही Hybridization बोला जाता है। अब Hybridization क्या हो गया, जैसे कि मैंने बताया है, दो, दो ऑर्बिटल्स जिसमें सेम एटम होते हैं लेकिन अलग-अलग एनर्जी होती है और रीडिस्ट्रीब्यूशन होती है एनर्जी उनके बीच में।
वो होती है Hybridization. अब जो इसमें हाइब्रिड ऑर्बिटल जो रिप्रेजेंट करते हैं, जो शेप होती है हाइब्रिड ऑर्बिटल की, जो एस से पी में, यानी कि ये एस था और एक नई शेप बनी है, पी पी की बनी है, तो उसकी शेप कुछ इस तरह की होती है। Shape of hybrid orbital. P orbital जो एक्साइट होके आई है तो टू लोब्स होगी, जो अनइक्वल साइज की होगी। जो स्मॉल वाली लोब होगी वो नेगेटिव होगी और जो बिग वाली लोब होगी वो पॉजिटिव होगी। इस तरह से इसे रिप्रेजेंट किया जाएगा। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं Hybridization के, कि वो क्या-क्या हैं। देखिए, सबसे पहले है कि सिर्फ वो ही ऑर्बिटल अप्रोच होते हैं जिनकी इक्वल एनर्जी होती है। सेम एटम और आयंस Hybridization करते हैं, बिलोंग जो उनसे सेम बिलोंग करते हैं। नंबर ऑफ हाइब्रिड ऑर्बिटल्स, जितने भी number of hybrid orbital produce हो रहे हैं वो इक्वल होंगे एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स्ड मिक्सिंग के। नेक्स्ट है कि ये जरूरी नहीं है कि सारे हाफ फिर हाफ फील्ड जो ऑर्बिटल्स है, यानी वो ऑर्बिटल्स जिनमें एक एक इलेक्ट्रॉन है, सारे हाफ फिर फील्ड ऑर्बिटल्स वो आप पर्टिकुलरली वो Hybridization होंगे, पार्टिसिपेट करेंगे Hybridization में, ये जरूरी नहीं होता है। Hybridization आइसोलेटेड एटम्स में नहीं होती है, लिए सिर्फ टाइम के अकॉर्डिंग बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए की जाती है, हर एक में नहीं होती है Hybridization. जैसे H2O के केस में नहीं होगी, ये मैं आपको एग्जांपल्स में बताऊंगी, ठीक है। आइसोलेटेड एटम्स के लिए नहीं होती, लेकिन बॉन्ड फॉर्मेशन जहां पे रिक्वायर्ड होती है वहां पे होगी। Hybridization के आइडेंटिकल ज्योमेट्री और मॉलिक्यूल्स होते हैं, और इसमें जो हाइब्रिड ऑर्बिटल बनता है, नया ऑर्बिटल जो बनता है उसकी दो लोब्स होगी, छोटे वाली को नेगेटिव बोलेंगे, बड़े वाली को पॉजिटिव साइन से रिप्रेजेंट किया जाएगा। तो ये होती है Hybridization. नेक्स्ट, अलग-अलग तरह की Hybridization होती है, sp hybridization, sp2 hybridization, sp3 hybridization. सबसे पहले sp Hybridization करते हैं। Sp Hybridization का मतलब है, इसको हम डायगोनल Hybridization भी बोलते हैं। जब एक s orbital, s orbital की शेप क्या होती है, सर्कुलर। जब sp Hybridization होती है तो 50% s की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं और 50% p की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, तब sp Hybridization बनती है।
अब देखिए एस ऑर्बिटल की शेप सर्कुलर होती है। एक एस एक पी ऑर्बिटल के साथ कंबाइन होता है, मिक्स होता है और फॉर्मेशन करता है नई इक्विवेलेंट ऑर्बिटल की। ये तो इस तरह की Hybridization को sp Hybridization बोलते हैं या फिर डायगोनल Hybridization भी बोला जाता है। नई ऑर्बिटल का बनना, उसे एस पी जो ऑर्बिटल बनेगी sp hybrid orbital बोलेंगे। अब टू एस, देखिए पी की तीन ऑर्बिटल्स होती हैं, तीन पी शेल की तीन सब शेल्स होती हैं, एक एक्स एक्सिस यानी पी एक्स, एक पी वाई और एक पी जेड, अलग अलग इसे रिप्रेजेंट किया जाएगा। एक्सिस ये, वाई की ये वाली शेप, जेड की तीन ऑर्बिटल होती हैं तभी पी बनती हैं। लेकिन एस पी में एक एस सिर्फ एक पी ऑर्बिटल के साथ कंबाइन होगा, यानी कि ये दोनों नहीं होंगी। एस पी 50% एस की, 50% पी की कैरेक्टरिस्टिक्स। तो एस और पी जब कंबाइन होते हैं तो sp Hybridization करते हैं। यहाँ पे इन्होंने एस, ये जो बड़ी वाली लोब है ये पी बता रही है, इसमें छोटे वाले लोब्स है ना ये एस को बता रही है। ये दोनों आपस में मिल गए तो ये वाली शेप बनेगी। अब ये जो शेप होती है इस शेप को लीनियर शेप बोलते हैं। इसे ये हमारी लीनियर शेप होती है। और ये जो है जैसे कि B E F two, B E H two, इस इसके एग्जाम्पल है sp Hybridization. नेक्स्ट होता है sp2 Hybridization. जब एक एस ऑर्बिटल दो पी ऑर्बिटल के साथ मिक्स होता है और फॉर्म मिक्सिंग होके फॉर्मेशन करता है एक नई इक्विवेलेंट ऑर्बिटल की, इसमें थ्री न्यू इक्विवेलेंट ऑर्बिटल्स बनते हैं, इसमें sp2 Hybridization बोलते हैं। इसे ट्राइगोनल Hybridization भी बोला जाता है। अब जो नई ऑर्बिटल बनती है इसे sp2 Hybridization बोलेंगे। इसमें 33% एस की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं और 67% पी की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। ज़्यादा पी की होती हैं क्योंकि पी की दो ऑर्बिटल्स इसमें पार्टिसिपेट करती हैं, थर्ड नहीं करती। एक एस सर्कुलर शेप, पी की शेप्स आपको पता ही है। तो जब ये फॉर्म होती हैं तो थ्री लोब्स बनती हैं, यानी कि वन टू थ्री, यानी ये पी की है। इन दोनों के जो छोटी छोटी लोब्स बन रही हैं ये एस की हैं, ठीक है। साइड में छोटी छोटी लोब्स बनती हैं ये एस की होती हैं। इन दोनों के बीच का जो एंगल होता है वो 120 डिग्री का होता है और इसको ट्राइगोनल Hybridization भी कहा जाता है। B F three, B H three इसके एग्जाम्पल हैं। तो ये sp2 Hybridization होगी।
अब नेक्स्ट होते हैं sp3 hybridization. sp3 hybridization जिसे टेट्राहीड्रल Hybridization भी बोला जाता है। इसमें एक s ऑर्बिटल, एक s p के तीनों ऑर्बिटल्स के साथ मिक्स होता है और मिक्स होके चार फोर न्यू इक्विवेलेंट ऑर्बिटल्स बनते हैं, ठीक है ना, फोर ऑर्बिटल्स बनेंगे। देखिए sp में दो ऑर्बिटल रहते हैं, sp2 में थ्री हो जाते हैं, sp3 में फोर हो जाते हैं, ठीक है। इसमें 25% s की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं और 75% p की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, क्योंकि p की तीनों ऑर्बिटल्स आ गई हैं। और इसमें sp3 hybridization होगी। इसमें चार लोब्स, वन टू थ्री और फोर, फोर लोब्स बनेंगे और ये छोटे छोटे हैं पीक्स, ये S को रिप्रेजेंट करते हैं। और इन दोनों के बीच का जो एंगल होता है वो 190 डिग्री 28 का होता है। इस तरह से इसे रिप्रेजेंट किया जाता है। ये होती हैं हमारी Hybridization और इनका यूज करके ही हम इसके ज्योमेट्रिक शेप्स को, शेप्स मॉलिक्यूल्स को, ज्योमेट्री को, बॉन्ड को, डायरेक्शन प्रॉपर्टीज को बता सकते हैं।
Thank you for watching this video. और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.